सभी का फिर स्वागत करता हूँ मेरे इस नए यूट्यूब चैनल पे। यहाँ पे आप देख रहे हैं जैसे कि आपके लिए एक नई vacancy आ चुकी है। यहाँ पे इंडियन कोस्ट गार्ड की एक नई vacancy आई है। यहाँ पे मैं आपको बताने वाला हूँ इसमें आपको क्या एलिजिबल है, क्या फ़ीस है और इसमें क्या काम होगा, वो सब बताने वाला हूँ। आप आइए देखते हैं इसकी इस वीडियो में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे Indian coast guard batch online form निकल गया है। यहाँ पे ज्वाइन इंडियन कोस्ट गार्ड का एक नया एप्लीकेशन आया है। यहाँ पे नई vacancy आई है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाया गया है। यहाँ पे आपका जो एप्लीकेशन स्टार्ट होने वाला है वो है चार जनवरी से होगा, स्टार्ट होगा। और उसका जो लास्ट डेट चलेगा हमारा, मतलब जैसे अप्लाई करने का last date, resignation last date चलने वाला है वो है आपका चौदह जनवरी तक। इसका जो फीस पेमेंट का भी डेट है आपको वो भी चौदह जनवरी के पहले भरना होगा। और उसका जो एग्ज़ामिनेशन है वो भी आपका फॉर्म भरने फिलअप करने के बाद आएगा और उसका एडमिट कार्ड भी फॉर्म भरने और फिलअप करने के बाद ही आने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि यहाँ पे आपको दिया है फ़ीस का दिया है। यहाँ फ़ीस जो है आपका जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वालों को दो सौ पचास रुपये का फ़ीस दिया है। यहाँ पे जो एप्लीकेशन फ़ीस भरना है आपका दो सौ पचास का है। और जो S T S C candidate वाले हैं उन लोगों के लिए सबसे अच्छी बात है कि वहाँ उनका कुछ भी पैसा नहीं लगने वाला है। यहाँ पे ज़ीरो पैसा लगने वाला उनका। और यहाँ पे जो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका एज लिमिट दिया गया है, जैसे कि आपका मिनिमम एज होना चाहिए अठारह वर्ष से मैक्सिमम एज बाईस वर्ष के बीच में होना चाहिए, तो ही आप इसके लिए इसके लिए एलिजिबल माने जाओगे। और नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको एलिजिबिलिटी डिटेल्स दिया है, जैसे कि इसके लिए आपको क्या एलिजिबल होना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो आपका पहला है नाविक डीजी है, जो, जो नाविक जीडी है आपका पास ट्वेल्थ, आपको दस बारहवीं पास होना है। इसमें दिखा देख सकते हैं आप फिजिकल मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में आपको पास होना अनिवार्य है। जो यहाँ पे आप दूसरा है हमारा वो है नाविक डीबी, इसमें भी आपको दिखाया गया है जैसे कि आप यहाँ पे पास हो सकते हो हाई क्लास, जैसे आपको दसवीं पास होना पड़ेगा। आपको कौन से भी बोर्ड से आप पास होते हो इंडिया में आपको एलिजिबल माना जाएगा। और यहाँ जो हम लोग का थर्ड है वो है यांत्रिक। यांत्रिक में बताया गया है कि आपको दसवीं पास होना पड़ेगा और इस विथ आपको दसवीं पास होना है, प्लस आपको engineering diploma in electric electrical mechanical electro electronics and telecommunication subject भी अगर आप इसका कोर्स भी किए हो तो भी आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। आप इसमें आप अप्लाई कर सकते हो फ्रेंड्स। फिर आपको मैं नीचे दिखाता हूँ, यहाँ आप देख सकते हो जैसे कि आपको vacancy डिटेल में क्या पूछा है। यहाँ देख सकते हैं जो आपका पहला vacancy है आपका है नाविक जीडी। नाविक जीडी में आप देख सकते हो जनरल में 112 है, ओबीसी में 72 है और ईडब्ल्यूएस में आपको 28 सीट दिया है और एसटी और एससी, एसटी और एससी कास्ट में आपको दिया है 11 और 37। टोटल आपको पोस्ट देखने मिलेंगे इसमें। जीडी में 260 पोस्ट है। और यहाँ पे आपको देख सकते हैं नाविक डीबी में आपको दिया है 12 पोस्ट है, ओबीसी में 9 पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस में 2 पोस्ट है, एससी में 7 और एसटी में 5 है। टोटल पोस्ट आपको यहाँ इसमें दिया है 35 फाइव पोस्ट है। उसके बाद यांत्रिक मैकेनिकल है, यांत्रिक इलेक्ट्रॉ इलेक्ट्रॉनिकल है, उसके बाद यांत्रिक इलेक्ट्रॉनिक्स में भी है। आप देख सकते हो यहाँ पे आपको जिस कास्ट में आप बिलो करते हो या फिर जिस कास्ट में आप आते हो उस कास्ट में आप अपना यहाँ vacancy देख सकते हो। आप उसी के हिसाब से अगर अप्लाई करते हो तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। आप इस vacancy के लास्ट डेट जो आने वाला है आपका वो है चार तारीख से आपका स्टार्ट होगा और आपको यह चलेगा आपका चौदह तारीख के पहले तक चलेगा। उसके पहले तक अगर आप अप्लाई करते हो तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे आपका देख सकते हो कि यहाँ पे आपका अभी लिंक एक्टिव नहीं हुआ है, आपको चार तारीख तक वो लिंक आपका एक्टिव हो जाएगा। आपका जो लास्ट डेट रहेगा वो चौदह तारीख के पहले अगर आप अप्लाई करते हो तो आपके लिए बहुत अच्छी रहेगा। आपके लिए यह बहुत एक सुनहरा मौका है। अगर फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो हमारा अच्छा लगा तो आप इसको लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मैं आपके लिए कुछ एक नया वीडियो बनाऊँ तो आपका पहले notification जाए। जैसे कि आपको मालूम पड़ गया है कि कोई नई vacancy आई है तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो।